कि नवश्कार दोस्तों मैं सब्सक्राइब करता हूं अपसे सभी पेद्रश्कों का 15 जन्वरी से 21 जन्वरी के बनते सब्ताहिक राशी फर लेकर मैं आपके समक्षू यह जानकारी चंद राशी और नाव राशी पर अधारित होगी आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब करें आने वाले साथ दिन आपके लिए कैसे शुब होंगे यह हम जाल लेते हैं इन दिनों में क्या अच्छा है क्या बुरा है यह हम जाल लेते हैं इन दिनों में क्या उपाय करते हैं यह भी जाल लेते हैं आए शुब आरम करते हैं आपके आने वाले साथ हम बात करने वाले हैं सिंग राशी की सब्ता के आरम की आवती समाजी गतिविदियों के लिए शुब रहेगी गतिविदिया आपके शत्रूओं पर थोड़ी सी भारी पढ़ेंगी आपकी कानूनी विवाद में विजय प्राप्त होगी इसके अलाबा यह आवती और नौकरी में या किसी प्रत्योंगता में या किसी कमप्टीशन में आपको बहुत अच्छे परड़ाम दे कर जाएगी सब्ता के मत्य में संकेत मिल रहे हैं कि माता पिता से आपका समर्थन बहुत अच्छा रहेगा सहयों मिलेगा आशिरवात प्राप्त होगा आपके भा प्रपर्टी वगरा में लाब हो सकता है परिवार के सदस्यों के साथ आप रहेंगे उनके निकट रहेंगे या समय आपके लिए हर कारे को लेकर फायदे बंद रहेगा वहां किरक रखाओ पर पैसा खर्च हो सकता है सो समय से वहां चलाईएगा घर में थोड़ा सा पैसा ख खर्च होगा वच्चों की गदिविदियों पर पैसा खर्च होगा और मनुरंजन प्रेम सम्मद्ध और जो पूर कारेंओं में आपका पैसा खर्च होता चला जाएगा सब्ता का यह जो समय है पूरे सब्ता की बात करें तो स्वास्त ठीक रहेगा आत्विश्वास नीशे नहीं आएगा परशान होंगे लेकिन फिर भी डटकर मुसीब्तों का सामता करेंगे 16-17 तरीकों समय आपके पक्ष में रहेगा आप एक कठीर महनत कर सकते हैं आपके फाइनेंस को मजूद बनानी के लिए आपको किसी अच्छे सलाकार की जरूरत होगी जटपट पैसा बनाने के चक्कर में ना पढ़े शॉर्टकर्ट से पैसा ना कमाएं एक शांदार जीवन सैली जिएंगे जिसका परदी की इस्ता होगा यानि की बहुत ही अच्छा सब्ता आपका भी देगा 18-19 तारिक को समय ठीक नहीं है आपका मूट थोड़ा खराब रहेगा सरदत रहेगा बार बार स्विंग हो जाएगा आपके मूट को अच्छा रखिए और आपके मूट से दूसरों को नुक्सान ना पहुंचे आपकी लोग मिता पर असर पढ़ेगा अगर आप अपना जो क का हिसाब किताबे किसी और दूसरे के सर पर फोड़ते हैं तो घर में अमन्चैन बना के रखें आप फोड़े से मायूत रहोगे आज ज्यादा लालच के चक्कर में आप परिशान हो सकते हो 20-21 तारिक को समय ठीक रहेगा आप अपने लक्ष को प्राप्त करने के लिए सही म हो आज के दिन की आज मकर संक्रागती का दिन भी है दान पुन्य करिएगा किसी अच्छे उद्शी की प्राप्ति के लिए आपको कड़ा संगाश करना पड़ेगा आप अपनी हिम्मत और अपने प्रयासों से सफलता प्राप्त करेंगे अपने कारियों में लगे रहेंगे आप के बच्चे बहुत अच्छा परशन रहीं बच्चे आपके बच्चे आपका नाम रोशन कर देंगे यह समय किसी महिला से दोस्ती यारी का भी है विए फार में और इदार उधर भी बात करते हैं सोला जन्वरी की आप ठकान और आलस के शिकार होंगे आपको आपको आप सो कड़ी महनत से आप पैसा देगा आप कठी महनत से ही धनलाव कबाप आएंगे जीवन साती से रिष्टे मदूर रखिए संतान क्योंसे शुब समाचार की पराप्ती होगी आपको और विद्यारती आपके उटेशन की पूर्ती में सफल रहेंगे आपके बच्चे बह बहुत आसानी से हल कर देंगे बात करते हैं 17 जनवरी की आज आप आपने लश्ची प्राप्ती के लिए परिश्रम करेंगे महरत करेंगे और आपका कोई निया मित्र बन सकता है पड़ोसियों के साथ आपके सम्मन सुधर सकते हैं अनलश्यक बाहरी भोजन मत करिए गा तला उनको बिल सकते हो आप डारेट उनका नंबर नहीं जानते कहा रहते कहा नहीं है तो इस तरीके से आपका कुछ 17 जनवरी बित्ता हुआ दिखाई पड़ेगा 18 जनवरी 23 की बात करें तो आप अपने तनाव और समस्याव से मुक्ति पालेंगे आज कर दिन परिवार और मित् सकते हैं कोई नया वहार नित्यादी पराप कर सकते हैं आपके संबंद आपकी माता जी से शुब बने रहेंगे आपकी जमापुजी बढ़ने वाली है 19 जनवरी की बात करें तो आज आप अपनी माता जी का सहयोग लें और यदि आप संपत्ति खरीना चाहते हैं जबीन चा आपके जीवन साथी से रिष्टे बढ़िया रहेंगे और आपके संबंद सभी के साथ बढ़िया है और इसकी अतरिक्त आपको कोई कश्ट नहीं आने वाला है बात करेंगे 20 जनरी की आज का वी विद्या प्राप्ति के लिए अच्छा है नौकरी करने वाई लोग अपता क ने स्थारि पूर्णा तर्फिशार के साथ रहेंगे आपका स्वास अच्छा रहेंगा अबाट च्छा रहेंगा भच्छी मन में अपनी बाते रखेंगे या किसी को बताएंगे नहीं समाजी गुस्वपर जा सकते हैं लोगों से बिलना जुलना हो सकता है आपकी गाड़ी जो धीने धीने चलने चलने ही पड़ सकती है आपको सफलता बिलेगी पढ़ाय लिखाई में भी 20 जनवरी को सफलता बिलेगी 21 जनवरी दो जाते हैं इसी बात करें विद्ध्यारती पढ़ाय लिखाई अच्छी करेंगे प्रेमी यूगल जोडों के लिए समय अच्छा है या समय जो है लेखों के लिए अच्छा है राइटर्स के लिए अच्छा है आप अपने बहुत साब प्रयास करिए आपके सभी कोश्य काम्यावी की तरह जाएं किसी पर भी अंत्य विश्वास मत करिएगा बिद्यारती अधियत में रुची लेंगे प्रेमी यूगल जोडों के लिए समय अच्छा है वैपार बढ़ेगा नौकरी बढ़ में अच्छा इंटर्वी दे सकते हैं नौकरी लग सकती है सटे बाजी में निवेश कर सकते हैं आपके लिए ऐसा ही शुब रहेगा आपका स्वास कत्तम रहेगा और स्वयम को उड़ जावार मैसूस करेंगे आपको करीब करीब 70% शुब पढ़ना मिल रहे है साथ नंबर आपके लिए लखी रहेगा तो कुल मिलाकर अब बात करते हैं उपायों की जिन उपायों से हमें 100% रिस्पांस बिला है और आज भी ओम नमो भगवते वासुदे वगए नमा मंत्रों हर्माइश लिशा को पढ़ने से आपके सभी कश्टूर हो जाएंगे और अब बात करते हैं कुछ महा उपायों की ये साल अभी निया निया शुरूर हुआ है इस साल का जन्वरी का महीना चल रहा है श्रिंदियों जैसे बड़े ग्रह का परिवर्तन हो रहा है मकर संक्रांती का पर्व है इसी सब ताहमन तो आप सभी भक्त गड़ एक तो गरीबों की सेवा करे गंगा इश्नार करें मकर संक्रांती वाले दिन कुछ ना कुछ आटा दाल चावल जूते चपल ब्लैंकेट वगरा दान करें किसी दिन्धर्म को गरीब को इतना कर लेने से ही आपका समय बच जाएगा और ये पूरा सब्ता जो है दान पुनने का है इश्वार की भक्ती करें करें इश्वैर प्रमन लगाईए इश्वैर से बात करिये लेकिन सो समझ से बाते करिएगा कुछ उल्ता सीज़ा बात मत करिएगा यह वक्त बहुत शांदार है बस इश्वर दोस्त भनना लगेए इश्वर आपकी सुनने को तैयार हैं और मगर संक्रांती वगया दिन दान को में जरू करिएगा जितना कम से कम हो या जितना जाना से जाना हो खुश रहिए परसन रहिए खुश रहते रहिए हर्यों नमस्कार